टेक्निकल में आप सभी का स्वागत है। फाइनली आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी यहाँ पे निकल के आ चुकी है, जो कि आपका CRPF tradesman kitchen service नई भर्ती 2024 ऑलरेडी जारी हो चुका है। और इसमें एक बात आपको बता दें, इसमें आपका बहुत कम कंपटीशन रहेगा। जैसे कि आप अदर एग्जाम के में जब Form apply करते हो, जैसे कि मान लीजिए यूपी पुलिस में आपने Form apply कर दिया, सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको बता रहे हैं। मान लीजिए आपने यूपी पुलिस में यूपी पुलिस में आपने यहाँ पे Form apply कर दिया, यूपीपी में आपने Form apply कर दिया, और उसके बाद में आपका यहाँ पे अगर मान लीजिए कंपटीशन 100% रहा होगा, तो इसमें CRPF tradesman kitchen service में आपका यहाँ पे कंपटीशन 50% हो जाएगा। अब आप लोग ये कहोगे ऐसा क्यों, तो आपको रीजन हम समझा दे रहे हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए होगे सब्सक्राइब जरूर करिएगा, अगर वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर करिएगा आप लोग। अब आपको यहाँ पे हम समझा दे रहे हैं, पहले मान लीजिए आपने यूपी पुलिस में Form apply किया, कंपटीशन 100% था, और किचन सर्विस ट्रेडमैन में आपने Form apply किया और 50% आपका यहाँ पे हम बता रहे हैं, जो हम आप लोगों को भी डाउट हो रहा होगा ना कि ऐसा क्यों कह रहे हैं हम, रीजन है, आप समझ लीजिए। जैसे कि इसमें जो आपका मांगा गया है, इसमें आपका एक सर्टिफिकेट मांगा गया है जो कि N S Q F, N S, N S Q F आपका ये सर्टिफिकेट इसमें लगेगा, जिनके पास होगा वही इसमें Form apply कर सकते हैं। इसमें ट्रेडमैन किचन सर्विस में, सीआरपीएफ में वही इसमें Form apply कर सकते हैं। सारे कैंडिडेट के पास नहीं है, बहुत ज्यादा होगा यहाँ पे, मान लीजिए 30% बच्चों के पास यहाँ पे एन एस क्यू सर्टिफिकेट होगा, तो कंपटीशन आपका 70% तो ऐसे ही कम हो गया ना। मान लीजिए 100% इसमें अगर कंपटीशन होता, ओनली टेंथ पास पे तो रखा ही गया है, उसमें क्वालिफिकेशन ओनली टेंथ पास है, लेकिन साथ में एन एस क्यू सर्टिफिकेट भी आपका यहाँ पे मांगा गया है। यही एक रीजन है यहाँ पे कट ऑफ भी कम जाने का और कंपटीशन भी आपका यहाँ पे कम रहेगा एन एस सर्टिफिकेट से, क्योंकि यहाँ पे जो एन एस सर्टिफिकेट मांगा गया हो और सारे कैंडिडेट के पास तो होगा नहीं। 70% ऐसे कैंडिडेट हैं, ऐसे बच्चे हैं जिनके पास एन एस सर्टिफिकेट नहीं है, जो कि ये भी सर्टिफिकेट आपका बीएसएफ ट्रेडमैन में भी लगेगा, जो कि आगामी भर्ती है। इसी मंथ आपका बीएसएफ ट्रेडमैन की भी भर्ती आ रही है, जो कि 2140 पोस्ट पे आपकी आ रही है। ऑलरेडी हमने वीडियो बना के अपलोड कर दिया है, आप जाइए वहाँ पे पूरा प्रोसेस देख लीजिए। जो कैंडिडेट जो बच्चे नहीं देखे हैं आप जाके देख सकते हो। ये आपको समझ में आ गया कंपटीशन क्यों कम रहेगा, हमने आपको समझा दिया। एनएस सर्टिफिकेट आपका इसमें कंपलसरी है, जिनके पास होगा वही IT आपका CRPF tradesman kitchen service में Form apply कर सकते हैं। ये एक रीजन है इसमें। पोस्ट आपका बारह हजार एक सौ अट्ठावन आपका टोटल पोस्ट प्लस निकल के यहाँ पे आया है। पोस्ट का नाम बता दें तो पोस्ट नेम किचन सर्विस, आपको किचन में काम करना होगा, किचन सर्विस का आपका ये काम रहेगा। योग्यता tenth pass plus N S Q certificate आपके पास यहाँ पे होना चाहिए, अगर है तो आपके पास गोल्डन चांस रहेगा। गोल्डन चांस इसलिए रहेगा, कंपटीशन बहुत कम रहेगा, ऑलरेडी हमने आपको समझा दिया क्यों रहेगा। एज की बात बता दें तो एज इसमें आपका 18 से 25 साल आपका अच्छा खासा एज भी दिया जा रहा है, जो कि आपका यहाँ पे जनरल, जितने भी जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो आप लोग, जर्नल वाले, यहाँ पे जर्नल वाले का 18 से 25 साल तक आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, आपको यहाँ पे एज में छूट नहीं दी जाएगी। अगर आप ओबीसी हो तो 18 से 28 साल तक आप अप्लाई कर सकते हो, आपको जो यहाँ पे तीन साल की छूट दी जाती है, वही हमने यहाँ पे प्लस करके आपको बता दिया। अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल कैंडिडेट हो, आप यहाँ पे 30 साल तक अप्लाई कर सकते हो, 18 से 30 साल तक। पाँच साल हमने इसमें ऐड कर दिया, आपको ऐड करने की कोई जरूरत नहीं है, जो कि पाँच साल की आपको यहाँ पे छूट दी जाती है, वही हमने यहाँ पे ऐड करके आपको बता दिया। अगर आपका इतना एज बन रहा है तो आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो, आपको दिक्कत किसी प्रकार की आपको यहाँ पे नहीं होगी। फीस बता दें, जर्नल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का यहाँ पे हंड्रेड रुपये आपका सौ रुपये फीस चार्ज पड़ेगा, जो कि ऑनलाइन आपको यहाँ पे पेमेंट देना होगा। S C S T category की अगर आप हो तो आपका यहाँ पे कोई फीस चार्ज नहीं लिया जा रहा है, आपका यहाँ पे फॉर्म फीस फ्री रहेगा। साइबर कैफे में आप जाओगे तो आपका जो ऑनलाइन का पैसा वहाँ पे लगेगा सौ रुपये पचास रुपये, वही आपको वहाँ पे देना होगा, आपको यहाँ पे फीस चार्ज नहीं पड़ रहा है। ये आपको क्लियर हो गया। चयन प्रक्रिया में सबसे पहले आपका यहाँ पे फिजिकल टेस्ट होगा, जो कि हाइट मेजरमेंट होगा, चेस्ट नापा जाएगा, प्लस आपका यहाँ पे रनिंग कराया जाएगा। हाइट भी बहुत कम मांगा गया है। उसके बाद आपका जब फिजिकल टेस्ट आप क्लियर कर लेते हो, उसके बाद आपका यहाँ पे रिटन एग्जाम होगा, जो कि सीबीटी मोड पे होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जो आप लोग फॉर्म अप्लाई करते समय डॉक्यूमेंट लगाओगे वही डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। उसके बाद मेडिकल चेकअप होगा आपको। ये स्टेप आपको क्लियर हो गया। सिलेबस समझ लीजिए, सिलेबस में आपका यहाँ पे 100 क्वेश्चन 100 नंबर का दो घंटे आपको यहाँ पे टाइम दिया जाएगा। और यहाँ पे रीजनिंग से 25 क्वेश्चन, मैथ से आपका 25, जीके और जीएस से आपका यहाँ पे टोटल मिला के 25 क्वेश्चन। हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ऑप्शनल रहता है, इसमें से आपको एक ही करना है। जैसे मान लीजिए आपको यहाँ पे हिंदी आता है तो आप हिंदी चूज कर लीजिएगा, अगर आपको इंग्लिश तेज है तो आप इंग्लिश चूज कर लीजिएगा। इसमें आपका दो दिया रहता है, इसीलिए मतलब दो ऑप्शन दिया रहता है, दोनों में से एक आपको करना है। 25 क्वेश्चन ऑल ओवर मिला के 100 क्वेश्चन, 100 नंबर का, दो घंटे टाइम, एक बटा तीन निगेटिव मार्क। अब फिजिकल टेस्ट समझ लीजिए, यहाँ पे फिजिकल टेस्ट में मेल कैंडिडेट का पहले आप समझ लीजिए, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो लड़कों में मेल कैंडिडेट में तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपका यहाँ पे हाइट मांगा गया है। और एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो अदर वाले 160 सेंटीमीटर। चेस्ट की बात बता दें तो चेस्ट आपका 75 से 80 सेंटीमीटर ऑल कैंडिडेट का। रनिंग जो करना है 1600 मीटर आपका यहाँ पे रनिंग होगा, क्योंकि सबसे पहले आपका यहाँ पे फिजिकल टेस्ट कराया जा रहा है। 10 मिनट में आपको यहाँ पे पूरा करना होगा 1600 मीटर 10 मिनट में लड़कों के लिए, ये आपको क्लियर हो गया। फीमेल कैंडिडेट का समझ लीजिए, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो तो आपका यहाँ पे 155 सेंटीमीटर मांगा गया है, आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकती हो, आपको दिक्कत किसी प्रकार की नहीं होगी। एससी कैटेगरी से अगर आप लड़कियाँ बिलोंग करती हो तो आपका यहाँ पे एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर और अदर का भी यहाँ पे जो पहाड़ी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं उनका भी एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर आपका नोटिस में भी बताया गया है। अब आगे आपको बता दें चेस्ट आपका नहीं मांगा जाता है। यहाँ पे जो आपका रनिंग कराया जाएगा, क्योंकि सबसे पहले आपको रनिंग की यहाँ पे तैयारी करना होगा, साथ में आपको यहाँ पे एग्जाम की भी तैयारी करते रहना होगा। 800 मीटर आपका रनिंग होगा, 4 मिनट 15 सेकंड में आपको यहाँ पे पूरा करना होगा। ज़्यादा भी टाइम नहीं है, कम भी टाइम नहीं है, अच्छा टाइम दिया गया है, आप रनिंग पूरा कर सकती हो। 800 मीटर 4 मिनट 15 सेकंड कुछ भी नहीं है, आराम से आप निकाल सकती हो। और यहाँ पे 1600 मीटर 10 मिनट, कोई दिक्कत आपको लड़कों को भी यहाँ पे नहीं होगी। अगर पैदल भी चलोगे 10 मिनट में 1600 तभी भी आपका यहाँ पे निकल जाएगा। फिजिकल एकदम नॉर्मल है, सिर्फ आपको यहाँ पे जॉब लेने के लिए आपको एग्जाम की तैयारी यहाँ पे प्रिपेयर आपको करना होगा। अब बात कर लेते हैं भर्ती आपको कब मिलेगी देखने को, कब से आपका Form apply होना यहाँ पे शुरू होगा। अभी जो नोटिस जारी हुआ था उसमें सिर्फ आपका फिजिकल से रिलेटेड बताया गया था, हाइट मेजरमेंट से, सिलेबस से बताया गया था, पोस्ट नेम बताया गया था, पोस्ट आपका इतना कुछ आपका उसमें नोटिस में बताया गया था, आप लोगों ने अदर में भी देखा होगा, तो ये बताया गया था, ये आपको क्लियर हो गया। ये भर्ती आपको अक्टूबर, अक्टूबर लास्ट वीक से, लास्ट वीक से आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। इसका भी एक नोटिस और जारी होगा, जब नोटिस जारी होगा तो ऑलरेडी इसका अप्लाई डेट भी स्टार्ट हो जाएगा। अब किस साइट से आप अप्लाई करना होगा वो हम सारा कुछ आपको वीडियो बना के बता देंगे कि सरकारी रिजल्ट से अप्लाई होगा कि अदर साइट से होगा, क्योंकि ऐसी ऐसी कोई भर्ती आती है जिसमें अपने ही अपने साइट से Form apply करते हैं। जैसे कि मर्चेंट नेवी की भर्ती आई थी तो वो अपने साइट से Form apply कराते हैं। जैसे कि सीआरपीएफ का हो गया, हो सकता है अपने साइट से अप्लाई कराएं, कुछ भी परिवर्तन यहाँ पे हो सकता है। जैसे परिवर्तन होगा ऑलरेडी हम आपको बता देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग रखिएगा। था पूरा प्रोसेस ऑलरेडी हमने आपको बता दिया। अगर एनएसक्यू सर्टिफिकेट है तो आप लोगों के लिए यहाँ पे गोल्डन चांस रहेगा, मेल हो चाहे या फीमेल कैंडिडेट हो, सारा कुछ प्रोसेस हमने आपको समझा दिया। कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई दे देंगे। चैनल पर नए हो गए सब्सक्राइब जरूर।